कौन ऐसा भक्त होगा, कौन ऐसा प्रेमी होगा, जो ब्रिंदावन में बसना ना चाहे जी सब चाहते हैं कि ब्रज में कहीं भी श्री किशोरी जी हमें बसा ले तो ये जीवन सार्थक हो जाए और ब्रज का वास, श्री भिंदावन का वास अगर कोई दे सकता है, तो वह है केवल किशोरी शी शामा प्याह, हमारी शी राधारानी, बिना राधारानी की कृपा के, ब्रज मंडल की तरफ मुख करके भी जीव सो नहीं सकता है, वास की तो बहुत दूर की बाद, युगल की कृपा से ही प्रजवास मिलता है, संत जनों की गुरु जनों की कृपा से ही प्रजवास बनता है, तो आओ मिलकर के आज एक प्रार्थना कर ले हम सब भाव के साथ, प्रेम के साथ, रसनाा पे अगल, तेरा नाम रहे, जग में फिर नाम रहे ना रहे, मन मंदिर में घनशाम रहे, मन मंदिर में घनशाम रहे, जूठा संसार रहे ना रहे, दिन रैन हरी का नाम रहे, कोई और फिर ध्यान रहे ना रहे, तेरी किर्पा का अभिमान रहे, कोई और अभिमान रहे, कोई और अभिमान रहे ना रहे, बेहाधी घर मेरा ब्रज में बना दोगे तो क्या होगा, बेहाधी घर मेरा ब्रज में बना दोगे तो क्या होगा, बेहाधी घर मेरा ब्रज में बना दोगे तो क्या होगा, बनाने से भी बात नहीं बनेगी जी, कितने कितने लोगों ने घर बना दिये ब्रंदावन में, लेकिन रहे कितने पाते हैं, बात तो यह है, वहाँ पर लेकर के प्रोपर्टिया कितनों ने डाल दी, लेकिन ब्रंदावन में वास कितनों का बन पाया, मुखे बात तो यह है और हमें तो ऐसा लगता है हमने खुद देखा है पचास-पचास-साथ-साथ-लाग के फ्लैट में मालिक नहीं रहता लेकिन उस फ्लैट को साफ करने वाला एक सेवक ब्रंदावनवास कर लेता है क्या पता स्रीजी ने उसकी विवस्था करी हो उस माध्य से अब तो हमें बस जाना है वहाँ पर उर जो यह प्राधना करना चाहे पीछे-पीछे दोहराना कहना बेहारी घर मेरा ब्रज में बना दोगे तो क्या होगा दिहारी घर मेरा अग्ज में बना दोगे तो क्या होगा जय जय स्री आखे जय हो बक्षी बारे तेरी जय हो बेहारी घर मेरा ब्रज में बेहारी घर मेरा ब्रज में बना दोगे तो क्या होगा बेहारी घर मेरा ब्रज में बना दोगे तो क्या होगा पिहारी घर मेरा ब्रज में बना दो के तो क्या होगा मुझे वो बासुरी अपनी सुना दो के तो क्या होगा मेरा ब्रज में बना दो के तो क्या होगा मेरा ब्रज में बना दो क्या होगा कभी तुम सामने आए कभी तुम हो गए ओ जल कभी तुम सामने आए कभी तुम हो गए ओ जल कभी तुम हो गए ओ जल कभी तुम हो गए ओ जल प्रभू ये बीच का परदा अटा दो के तो क्या होगा प्रभू ये बीच का परदा अटा दो के तो क्या होगा लगू ये बीच का परदा हटा दोगे तो क्या होगा मेरे को पाल गिरधारी मेरे को पाल बनवारी अच्छा जब विहार जी का दर्शन करते करते श्री राधाव लब लाल का दर्शन करते करते बीच में परदा आता है तो क्या आपको वह परदा परदास्त होता है का वह परदा अच्छा लगता है हम भी तो बिहार जी से यही कहना चा रहे हैं बिहारी जी हमें आप से नहीं लेकिन तेरे परदे से शिकायत है क्योंकि तेरे इस परदे को तेरे मेरे बीच में रहने की एक आदत है प्यार पस वह परदा दूर हो जाएं नहीं तो कहने को मन चाहता है फिर कहेंगे बताओ तो परदे में कब तक छुपोगे तुमें रुक से परदा हटाना पड़ेगा मुबारक रहे तुमको मेरी महबबत तुमें सामने मेरे आना पड़ेगा हम देखेंगे तुम कब तक न सुनोगे और कब तक ये नजरे करम ना करोगे प्यारे एक दिन आएगा फिर ऐसा जमाना हम रूठेंगे तुमको मनाना पड़ेगा मेरे गो पाल गिरधारी मेरे गो पाल बन वर्याइगा मेरे को पाल गिरधारी मेरे को पाल बन वर्याइगा सदियों से तेरा हूँ दीवाना ये जनम जनम का पेरा है ये जनम जनम का पेरा है इक तेरी सामरी सूजत में ये दिल दीवाना केरा है ये दिल दीवाना केरा है ये दिल दीवाना केरा है नंदलाल तेरे दीदार बिना इस दिल में हुआ अंधेरा है इक बार तो तू कह दे मुझे से हमें आप से किसी और चीज की अपेक्षा नहीं है हम आप से कुछ नहीं चाहते क्योंकि हमारा सिद्धान्त अलग है देखने में हम भी आपके दरबार के भीकारी नजर आते हैं लेकिन हम आपके दरबार के भीकारी भी हैं तो पहले नंबर के हैं प्यारे कैसे हैं क्योंकि हमें आप से कुछ चाहिए नहीं तो बिहारी जी पूछे कि जब कुछ चाहिए नहीं तो क्यों खड़ा है मांगने के लिए तो अधिकार से कहना प्रेम से कहना कुछ नजरे जुका कर कहना कहना प्यारे हमें आपसे इसलिए नहीं चाहिए कोकि हम आपसे केवल आपको मांगने के लिए बैठे हैं हम आपसे केवल आपको मांगने के लिए बैठे हैं जीवन विता रहा हूं तेरा इंतेजार करते करते पागल सा हो गया हूं बांके व्याहरी तुझे प्यार करते करते मेरे को पाल गिरधारी, मेरे को पाल बनवारी मेरे को पाल गिरधारी, मेरे को पाल गिरधारी मिला दोगा मुझे भी अपनी सखियों में मिला दोगे तो क्या होगा मेरे को पाल गिरधारी, मेरे को पाल गिरधारी फबस्तुन है सुना है सुना है तुमने विंदावर में दावा नल भुजाई थी सुना है तुमने विंदावर में दावा नल भुजाई थी हे शाम सुन्दर आपने विंदावन में लगी हुई वो दावा नल कुंड पर उस अगनी का पान करके समस्त ब्रजवासियों की रक्षा की थी अनल कहते हैं अगनी को यह दावा नल जो ब्रंदावन में लगी थी जो अगनी लगी थी उस अगनी का पान बाल कृष्ण प्रभु ने किया और समस्त ब्रजवासियों को अपने प्रेम का दान दिया हे प्यारे ब्रंदावन में लगी हुई तो उस अगनी का पान करके आपने वहां सब को सुख प्रदान कर दिया लेकिन मेरे हिरदय में लगी हुई इस प्रेम की अगनी को आपको शान्त करोगी मेरे हिर्दय में लगी हुई वह प्रेम की अगनी तो केवल आपके पावन दर्शनों से ही शान तो हो सकती है मेरे प्यासे नैन केवल आपको निहारते रहते हैं आपको थलासते रहते हैं आपको खोजते रहते हैं आखिर ये अगनी तुम्हारी लगाई हुई तेरे बिन और बुझाएगा कौन हम दीनों पे शाम कृपा करके वो करुणा की बारिस बरसाएगा कौन केवल आप ही तो हमारे हैं केवल आप ही तो हमारे हैं जबी तो हम आपसे प्रार्थना कर रहे हैं सुना है तुमने विंदावन में दावा नल भुजाई थी सुना है तुमने विंदावन में दावा नल भुजाई थी मेरी भी आग हिरते की भुजादोगे तो क्या होगा मेरी भी आग हिरते की भुजादोगे तो क्या होगा दयानी थी मैं तुम्हारे पास आने को तरसती हो दयानी थी मैं तुम्हारे पास आने को तरसती हो मुझे खुद रासता अपना दिखा दोगे तो क्या होगा मुझे खुद रासता अपना दिखा दोगे तो क्या होगा ए बेहारी घर मेरा ब्रज में बना दोगे तो क्या होगा बेहारी घर मेरा ब्रज में बना दोगे तो क्या होगा बेहारी घर मेरा ब्रज में बना दोगे तो क्या होगा जय जय श्री रासते एक बार प्रेम से बुलें बुली श्री हरिदास श्री हरिदास श्री हरिदास